असलाम अलेकुम जी आज का लेक्षर करते हैं शुरू पार्ट नमबर एट में आपको करते हैं खुशामदीद और हम सबसे पहले होम स्क्रीन को थोड़ा सा डिजाइन साइंज येस कर लें इसका सो टेक्स जाँ झो फटेक्स अपने पास कुछ विजट्स लेगा ये अपने पास शायद लेगा टेक्स्टjang … कि ये टेक्स्ट स्पैन लेगा हाँ जी इसके दर मैंने क्या कर जी टेक्स्ट स्पैन कर दिया अब टेक्स्ट स्पैन अपने पास क्या लेगा जी कुछ चिल्डरन ले लेगा चिल्डरन ये अपने पास कुछ विजर्स ले लेगा और इसके अंदर अब जाके हम क्या काम कर दे तेटेश ने हें थे यहां पर मेरे सबसे पहरा लगाता हूं कॉंस्टॉर्र यहां पहरा कॉंस्ट लगा दूँ فिलाल और अब यहां पे क्या लगाुँ जी child reiner । पहला curly text span इसके अधे क्या लगा दिया text और क्या मैं इसम्पल टक्स लगा सकता list of inline span word text text कर दिया, मैंने क्या बला इस text को क्या चीज चाहिए, string चाहिए so मैंने पहला कह जी, eco ठीक है जी, comma यहां क्या कर दिया, मैंने style, क्या कर दिया text style, font size क्या कर दिया, मैंने 29 कर देंगा, मैं 20 नहीं करना, 27 ठीक है, ठीक है, ठीक है, यह मैंने क्या कर दिया, एक text pen का widget मैंने लगा दिया, जो कहीं शो हुआ आपको, control C किया, control V किया, इसको यहां पर color भी अगर दिया जाए तो color, colors dot, flag अगर दिया जाए, देखाए तो यह काम करेगा, yes, इसको color मैं करता हूँ, कुछ डिफरेंट, कौन सा कर दुम्हें, deep purple, font weight, font weight dot bold, ठीक है जी, इसका color जो है, मैंने क्या कर दिया, इस वाले का, इसको दोनों को किया, जी, तिनों को किया, copy, और किया, जी, क्या बहला, यहां पर, paste, और इसका color मैंने क्या कर दिया, colors dot, each text के समय लगी, एक ही line के इतनी मर्जी changes करते जा, इतनी मर्जी italic करनी है, मतलब जो भी mall बनाना है, एक ही text के इंदर, row में, दो text लगाने पड़ेंगे, यह तरह मतलब के और ट्रीक है, इको भाई के नाम से हमें थोड़ा सा logo शो को मतलब थोड़ा सा बना दी है, लोगों को पाज़ लेके हमें थोड़ा सा logo बनाया हुआ है, ठीक है, font style कर दें, और font style क्या कर दें जी, यह क्या ले रहा है अपने पास, font style.italic, ठीक है सर, यह अपना थोड़ा मतलब बनाया यह, लोगों बनाया है, आगे चलते हैं और इस लोगों को category home boxes हमने बनाई थी, इसको थोड़ा सा सेट करते हैं, ठीक है, सबसे पहले ही काम करते हैं, और वो काम यह करते हैं, कि मैं इसको थोड़ा सा करता हूँ नीवे, और नीवा करने के बाद, इस pubspec.log के अंदर, यहां पर मैंने क्या कर दिया, एक new folder बनाया है कौन सा, assets के नाम से, assets को उर्दू में कह रहते हैं, असासाजाद, ठीक है, assets के अंदर, मैं एक निया folder बनाता हूँ, और उस folder के नाम करता हूँ, मैं जी क्या, box, categories, see images, c images, और ये मैंने कुछ images की categories, ये मैंने उठा के, c images केंदर मैंने, अब यह सी मजीज क्या इसमें अंडर्सकोर लगा हुगा है जी लगा हुगा हुगा है इसके बाद हम क्या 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 क्याक करेंगे जब एसर्ट का फुल्डर बनाने के बाद pubspec.yaml पे जाएंगे और क्या काम करेंगे इस सारे को क्या कर देंगे और यहां क्या लिख देंगे जी assets slash यह सारे क्या कर देंगे फटा देंगे और यह क्या देंगे c underscore images और forward slash लिखा देंगे ठीक है जी यहां तक किसी कोई तकलीफ कोई मसला कोई परिशानी ओके हो गए जी अब हम कहां पे जाएं अब हम जाते हैं जी model के अंदर और एक नया model बनाते हैं उसका नाम करते हैं category model dot art और यहां इक बनाते हैं class category model या category के नाम से बस string बनाया जी किस नाम से जी सबसे पहले title और के बनाया string string image ठीक है सर यहां तक किसी कोई मसला this dot title this dot image और इन सालों से पहले अगर required लगा लिया जाएं title required है इमिए required नहीं है ठीक है अब हम चलते हैं यहां पे एक list बनाया किस नाम से category और category category categories और यहां के किया है मैंने category title के दिए यह मैंने पहला title किया है हमार रपस था home screen के दर गया है और यहां से grocery कर लिया copy और category model के दर गया है यहां के कर दिया category model का यह है sorry और साथ में क्या लिख दिया हमने टीवी कितनी हों के लोडल पांच ही थी मारे पस grocery के लावा क्या थी मारे पस electronics so electronics भी मैंने यहां पर कर दी add इसके बाद क्या थी मारे पास cosmetics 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 pharmacy pharmacy ठीक है सर और यहां पर क्या आगए जी ग्रॉसरी की जगह पर electronics तो मैं ऐसे क्यों कर रहा हूं राइट क्लिक डिरेक्टी F2 क्यों नहीं प्रेस क्यों नहीं प्रेस क्यों तू दो मेंट रख जा control A, control C और category model के अंदर यहां के लिख दिया जी कॉस्मेटिक्स उसके बाद कौन सा है फारमेसी फारमेसी इसके बाद के लिखाव है जैम जगलर फारमेसी एंड ग्रॉस्री कॉर्नर हमारे हाँ electronics और कॉस्मेटिक की फिसेल्टी भी दिस्तियाब है ने इस कम की रियायत पर electronics का समान भी दिस्तियाब है यहां से को क्यों किया सर अब हम कहां पर गया जी अब हम जाएंगे यहां पर और नहीं हाँ यहां पर जाएंगे और जहां पर categories इंडेक्स यह लगा हो गया है अब हमें यह नहीं चाहिए हमें क्या चाहिए यहां पर categories कहां से यह वाला categories index अच्छा आपको एक मसला आसकता है मसला यह कि होम स्क्रीन हमारे पास दो दफाए डिफाइन है तो इसको मैं क्या करता हूँ फारग कर देता हूँ और अब यहां पर जाके यह categories कौन सी है इसको हमने यह import कर लिया और अब यहां क्या लिखा जी category index dot क्या जगा टाइटल तू स्वाल कर पुछता है तो बल्ला करता है अच्छा जी अपना रो लग गया जी list dot generate होगी यह container लगा हूँ था और यह container के उपर यह text लिखा हूँ था जो के मैं कुछ अरसे के लिए कुछ seconds के लिए इस text को मैं यहां से हटा देता हूँ और इस container को wrap with a column कर देता हूँ एक container यह बन गया मेरे पास और इस container के नीचे मैं कर दोता हूँ यह वाला पुरे के पुरा text रख देता हूँ यह जो complete series यहां पे जो app यहां पे भी हमारे को कुछ मसला आ रहा था यहां पे जो हम जहां पे update complete वाला काम कर रहे थे तो यहां पे categories और साथ में क्या आएगा यहां पे क्या आएगा e.title और यहां क्या आएगा e.title और अब यहां पे भी कुछ issues थे categories को कर लिया import e.title e.title और e.title अब आगे चलते हैं जी अब हम कहां पे जाएं जी इसको एक बार restart किया category home box six boxes में कहा है और इस container में हम एक image लगा रही है कैसे लगाते हैं image container में अब आगे आगे उप्जाओ इक और भी तौप्शन होता है इस अब आगे अब इमेज के अदर क्या आगा इमेज किस टाइब के ले गई है डेकुरेशन इमेज डेकुरेशन इमेज अब इसको चाहिए एक इमेज कौन सी देंगे इमेज डाट एसर्ट और ये क्या कहता है अर्गुमेंट टाइब ओके ये क्या रहा है कि भाई इसमें इमेज प्रोवाइडर चाहिए यहां के आगा काटेगरीज और जहां के आगा कमाने पस ये क्या कहता जी तरह चाहिए अ कि आगे आगे अजय अ देड़िए ये क्या आगे अ एस सर्ट इमिज ये चीज तरक अजीज अब इसको हम चलाकर देखें जी एक एरर आ रहा है बड़ा जीब सा कौस्त ने अपना सी रोड़ा पाया है अपने ना सब लिख सकते हैं कुछ हमजीज नमारे पास आगे जो कि डिसंट लुक सो गुड बॉक्स चैड़ो ठीक है कंटेनर ठीक है और सरकल की बजाय क्या कर दें कर दें क्यों को देना हमने, इसे colors भी मैं अटा रहा हूँ गई, यह कौन सा color है? इंटरनेट कनेक्ट नहीं है, यह जो इमजीज है, इन पर इशू जे रहा है, नेट कभी कभी कनेक्ट नहीं होता यार तुम लोग फिर बाते हैं कर रहे हो अच्छा जी बेटा तरह देखो ओके इसके बाद आप मेंचे चलते हैं मतलब कुछ बेतर लग रहा है ना इससाब देखते जाओ तुम लोग किस लैडर की स्लाइडर की तस्वीर नहीं आरी है कुछ नेट का मसला और बता है क्या मसला है इसको ओके जी अब यह जो तस्वीर है यह बड़ी बड़ी आरही है I don't like this बड़ी बड़ी तस्वीर है सो इसकी हाइट जो है वो मैं करता हूँ अच्छा बेटा जी इदर देखो यह कुछ आपना बिल्कुल डिफरेंट जी है बना रहे हैं ब्लैक में वाइट फुल है क्यों उस पोले ते स्क्रीन खराग भी होगे ना तो फिर भी अपनी आप छीक दिखें या यह नैट से इमजी जो आ रही है ना यह नैट से इमजी नहीं आ रही है यह एक इमज जो है ना यह नैट से नहीं आ रही अब यह पता नहीं कौन सी नहीं आ रही तो हां उन्होंने कोई चेंजिस कर दी है यह इमिज भी पढ़ी है, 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 पढ़ी है, यह इमिज भी पढ़ी है, पढ़ी है, यह इमिज पढ़ी है, पढ़ी है, यह इमिज पढ़ी है, पढ़ी है, इम जी सारी पढ़ी है तो फिर लोड क्यो इमिज डॉट नेटवर्क ए ये इमिजेस से आ रही है इमिज लोड नहीं हो रही है ये बहुत प्रहा सवाल आपका अच्छा एक और काम करते है मैं डार्ट पैकेज में जाता हूँ और यहां पे लिख देता हूँ क्या कैश्ड नेटवर्क इमिज अच्छ तो ठीच चाल रही है कैश्ड नेटवर्क इमिज ये एक दफार बस मौल बना कर रख लेगी उसके बाद जो है ना मतलब कि एरर नहीं देगा आप अब लिखना क्या चीज़ तुम्हें कि अच्छ नेटवर्क इमिज के नाम से अमने डिपेंडेंटेंसी कॉल कर लें अगर अगर एरर नहीं लोड होता ना तो उसकी जगह पे हमारी इमिज आ जाएगी तब तक या सर्क्लर प्राग्रस इंडिकेटर कुमता रहे कुछ ना कुछ आएगा एरर नहीं आएगा ट्रुड़ाग्क या सर्क्लर कुछ देश्ट मैंदिके इस जट्वर्क इंडिकेटर्स ना एकुछ ना कुछ अप्टेक्टर्ब अच्छा बेट आप, कैश नेटवर्क इमज को कॉपी किया और कैश नेटवर्क इमज को देखो ना अभी तक ये कहा रहा है कि भाई इसको इमजीज नहीं मिल रही है, I don't know इसको क्यों नहीं मिल रही है, इमजीज के बारे मेल नहीं है, लेकिन इसको मिलनी भी चाहिए, अब चलो इसको हम डाउनलड के खुद भी रख सकते हैं लेकिन मैं अब जिस चीज के लिए अडगया हूँ मैं आप वो करके छोड़ूँगा, so images, image.network की बजाए क्या लिखतू हूँ मैं यहाँ पे, cashed network images, और इसको हम क्या खलते हैं, import को बारते हैं, इमज लोड नहीं हो रही नहीं क्यों नहीं हो रही है, यह क्या रहा है कि भाई, failed host lookup, cdn, bigzn, images का ही रोड़ा है कोई है, error number seven, the parameter image URL is required, ठीक है जी, अब इसके बाद cash network के अंदर हमें एक और क्या क्या खाम करेंगे, placeholder भी लगा देंगे, ठीक है, placeholder, so यहाँ पे क्या लगाते हैं, placeholder, और placeholder अपने पास क्या लेगा, यह एक function लेगा, ठीक है, और उस function को यह देखिए, यहाँ पे एक function लेगा, यह इदर गया अपा, नहीं लेगा, तो लब देखिए अपा, c, i, और यह कर देते हैं, और यहाँ करते हैं, जी, circular, circular, progress, अब जो मर्जी लगा लो, linear progress indicator भी है, अब कुछ भी लगा दो यहाँ पे, अब चाहिए image लगा दो ताकि जब तक वो लोड़ने तक अक्सर रहता नहीं है, placeholder, या image जोड़िंग या कुछ भी आसा कुछ आदा होता है, बाकि internet पर भाई इतने के progress indicator पड़े हुए है कि आपकी सोच है, आपके सब्सक्राइब करागा अब करेंगा मतुक्रा साडेना इतहे बंद्रा-बंदा वह इचने प्यारे सर्कुलर progress प्राग्रस प्राग्रस कांब तू ले गया में तो, पानीज पुगोके राखते में, सुबोँ आरपीटा करका स्मे, तू आप्राग्स अडिकेटर प्र कको कोई से पहले कि कि अरहरा ऑट सब्व Reynolds, ऐसरी सुछति कि आता यह डिकेटर, प्रस बीड हें 되지 कि कोई मसला नहीं है यह दिखूँँने ची मिलस यूड़ मिलस अरख अथ्व मेलन ओफ, ज़ो फिर अबे भी फिस दुन स्तीर फॉन हम कि अहीं क्यामसान यह तो कंटेजन लगा है यह दुनिया जल्दी बुजित लिए मैं रिस्टर के देखता हूं इसको यह देखो जी है को मीजा रहे है को मीजान दे इस ते तुम लोग एक इमिज डॉट एसेट लगा के ना एक इमिज भी लगाता है जो के ज्यादा बतर ही है क्या लगाता हूँं यह एक इमेज डॉट इस और क्वा सी इससट लगा दू मैं काटेगरीज डॉट का-ाटेगरीज 0.image जो first image है वो मैं show करवादता हूगा ठीक है? First index पी जो image पढ़ी है वो यहाँ पर show जागा जो भी है ठीक है? अब यह show होती रहे हैं अब यहाँ से net से कोई image उठा करें प्लेस ओल्डर वाली वो लगा दीजेगा यहाँ पर ठीक है लेकिन आप खुद से भी डाउल लेकिन future में होने क्या करना यहाँ पर मैं इंशालला admin panel पर ना एक बनाऊँगा के add slider के नाम से एक page बनाएंगे वहाँ पर वहाँ से user slider इमजी नहीं लोड हो रही है जब तक यह रहाँ तो यह दे रहा है कि इमजी जब तक लोड नहीं तो जब तक यह चलता नहीं तो यार यह कुछ न कुछ न मसला है यह तो कैसली slider में कोई नहीं को मसला है तो कैसली slider में कोई नहीं को मसला है यह कहीं नहीं कोई मसला है यार आप इमजी चेंज कर लेना इमजी चेंज कर लेना ठीक है अच्छा बास सुनो यार मैं ना यह जो कैरोसिल स्लाइडर है इसको कंट्रूल डॉट दुबा के अक्स्ट्रेक्ट विजट करने जा रहा हूँ और इसका नाम लखने जा रहा हूँ क्या कैरोसिल बस और यह बस कलास बन गई और इस कलास को मैं। क्या करेता हूँ मैं। यहां के इदेर घ्र गया वो कट्नर से मैं इसको क्या करता हूँ मैं कट्नर कामेंट कर रहा है बसि ओ reign क्या हैं इसको हम mí bạn मैं एक बनाउँगा slider के नाम से add slider के नाम से वहीं से बनाएंगे वहाँ पे user मतलब admin जो होता है उसने graphic designer कोई hire किया होगा वो images बनाएगा जरा प्यारी प्यारी वहाँ buttons भी बने होंगे कि वहाँ button भी add करेगा मतलब उस button पे click करेगा तो खास एक हमारे पास exclusive offers के नाम से पेज बनाओगा तो उस पे click उस पे चला जाएगा तो वहाँ से मारा मॉल बनाएगा पापुलर आइटम्स पे जाते हैं और यहां पे एक style लगाते हैं text style लगाते हैं text style लगाके font size कर देते हैं क्या करते हम लोगों 20 और भाई छोड़ दे मेरी जान क्यों मैं करूं recording stop recording start तो है वाई recording start तो होगी font size मैंने कर दिया 25 ठीक है वो मैं उदर से slider उदर से add करूंगा admin panel से जाने चुड़ाओएगा उदर से add कर वाईगा उदर से हम लेकेंगा अच्छा जी अब हमें popular items यहां लेके आनी है भाई क्या लेके आना है popular items लेके आनी है ठीक है so हम क्या काम करते हैं जी सबसे पहले तक function बना लते है popular items ब्रैंड जितने भी हैं उनके नाम भी यहां पर get करते हैं और उसके बाद हम क्या get करें जी और क्या सेल वरी चीज़ें भी get करते हैं यह तमाम मुशिएं सरच करते हैं तो बेटा Firebase API ही है असल में Firebase API वो उसने बस method बना के दे दिये हैं Firebase की dependency एड़ के वेकंट पर API ही चल रही है अब जो data कहीं और से आ रहा है तो मतलब API से यहां पर get data के नाम से क्या बना दिया जी एक function बना दिया वो क्यों हो गया जी इस function के अंदर मैं लिख दिया जी Firebase firestore.instance.collection क्या नाम था products.get इस लाइन से क्या होगा वो सारी getter जाएंगे stream मिलता लगानी ज़रूरत नहीं है ठीक है dot then कर दिया जब हमारे पास आ जाए तो के काम हो value किस type की है query snapshot type की है ठीक है so अब हम क्या करेंगे जी यह जो value है यहां पे उपर बनाते है एक list ठीक है और list बनाते है किस नाम से जी popular item उसके नाम से एक खाली list बना के हमने दख ली जी और यहां पे क्या लगाया जी एक for in loop लगा दी क्यूंकि क्यूद स्रेपर पर डेटा map पे थूँ आ रहा है या कुछ भी स्तरा के डेटा आ रहा होगा और यहां पे value जो है ना वो यह लगाने के बजाए हम यहां पे लगाते हैं मैं मतला थुरा सा लगाता हूँ curie snapshot क्या यह value curie snapshot return कर रही है तो मुझे एक बार तसली कर लिया है तो curie snapshot बिलकुल curie snapshot और snapshot ठीक है जी अब यहां पे क्या जाएगा snapshot यह क्या कहता है बला यह जाएगा यह क्या यह जाएगा डॉक्स लगा दिया अब मैं इसको चेक कर लूँ है मैं फड़ा मारी आ रहे हैं मैं प्रिंट आइटम डाट डाटा आइटम डाट डाटा ओके ठीक है जी अब इस फंक्शन को क्या करो मैं इनिट स्टेट के अंदर इनिट स्टेट तो मैं पास यह स्टेटलस विजट है ना यह सो इसको स्टेट फुल विजट किया और इनिट स्टेट पे यहां पे क्या कॉल करवा दिया क्या लिख दिया मैंने बला get data का function देखते हैं जी अलावारस मैं नहीं लिखिया उन्हें नहीं लेकर लेकर लिखता हुआ तो item.docs.data ठीक है देखते हैं जी जब इस्क्रीन कॉल हो तो कोई नहीं कोई data आता कि नहीं आता error it does not have healthy internet connection नाइस यार docs के अंदर एक जली से मुझे कोई नाम बताओ कोई एक नहीं मतलब कि है वो product name price क्या करता जी और कुछ आया था अब snap shot के अंदर डाटा सारा आ गया है so I restart हो गई यह चीज और restart होने के बाद कुछ ना कुछ डाटा आया does not have a healthy internet connection the back end curie snapshot की type मैंने mention कर दी जी प्रोडक्स क्या मैं कर सकता हूं यह नहीं अच्छा अगर यह नहीं कर सकता तो snapshot.docs.foreach foreach के अंदर यहां पर for each लगा के print किया element.id id तो get करें ना मैंने for each लगा के उसके id get करने कुछिश कर रहा हूं मैं और get data के इस function को अच्छा अब बहुत सारा data है element.id है और बहुत सारा data debug console में आ रहा है मैं क्या करना चाहता हूं इसको filter करना चाहरा हूं तो कैसे करूंगा सबसे पहले यहां dollar sign लगा के और यहां कुछ भी लिख दूँँगा ok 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 ठीक है जी ok ok कर दूँगा मैं यह बड़ी importance सी बतारा हूं आपको मैं अब मैं क्या करना हूं मैं अब यहां पे filter करता हूं ok k अब अगर ok k data आएगा तो वही शोगा यहां पे otherwise कोई और data नहीं आएगा ठीक है अब हम snapshot में से साथ data लाके तो हम एक snapshot एक हम लोग इसमें result में return करवा रहे हैं और print करवा रहे हैं ok k k k कुछ भी नहीं आया कुछ भी नहीं आया what is the error no address associated with the host name cast by java.net unable to resolve host android no address associated watch stream का issue stream close हो गई हमारे पास और fail to resolve resolve name status पता नहीं यह क्या आ रहे है so status one ignoring values because its value was called on null अभी तक data नहीं आया इसका मतलब कि कोई नहीं को मसला है इस get data को मैं यहां से क्लिक करके build के अंदर यहां पर paste करता हूं ताके यह हर बार जितनी बार यह डाटा लोड़ हो इतनी बार डाटा शो हो पपुलर आइटम्स नहीं कोई और इशू है जा सुनो बेटा बहुत ज्यादा खंपने के बाद बहुत ज्यादा सर्च करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि हम इस उकल करेंगे आज के लिए इतना ही बाई बाय लाफिस डाटा